Hello dear guys, you are welcome to Lulu learning. मैं हूं anjum sir और बेटा आज तुम पढ़ने वाले हो क्लास टेंथ के मैथमेटिक्स के एक्सरसाइज 8.2 का सॉल्यूशन। अगर तुमने इस एक्सरसाइज के इंट्रोडक्शन को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, जाकर के वहां से आप देख सकते हैं। तो चलिए हम इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। इस चैप्टर के सॉल्यूशन में सबसे पहला जो सॉल्यूशन है वो है sine sixty cos thirty plus sine thirty cos sixty. इसे हमें इवेल्युएट करनी है। एक बात मैं बता दूं कि इस पूरे के पूरे एक्सरसाइज को सॉल्व करने के लिए आपको इन सारे टी रेशियोज़ के वैल्यू को याद रखने पड़ेंगे। तुम ही सोच करके देखो ना, अगर तुम्हें साइन सिक्सटी कॉस थर्टी ये जितनी भी रेशियोज़ दी हुई हैं, अगर इसकी वैल्यू तुम्हें नहीं याद है तो तुम डायरेक्टली यहाँ पे नहीं पुट कर पाओगे और तुमसे ये क्वेश्चन बिल्कुल नहीं बन पाएगा। अल्टीमेटली ये पता चला कि तुम्हें वैल्यूज़ को याद रखना ही पड़ेगा। तो चलो हम ये उम्मीद करके चलते हैं आपसे कि आपको इन सारी वैल्यूज़ को याद किए हुए हैं और उसके बाद हम इसे सॉल्व कर रहे हैं। तो चलो हम लोग सबसे पहला क्वेश्चन है जिसे एवेल्युएट करना है, तो इसका सॉल्यूशन करते हैं। तो साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी के जगह पे हमने रूट थ्री बाई टू याद कर रखा हुआ है, ठीक है। और बीच में अगर कोई साइन नहीं है तो हम इसे इंटू का साइन कहेंगे और कॉस थर्टी की जो वैल्यू है वो साइन सिक्सटी की वैल्यू हो जाती है। तो कॉस थर्टी की वैल्यू साइन सिक्सटी की वैल्यू यानी कि ये भी रूट थ्री बाई टू हो जाएगा। प्लस में साइन थर्टी कितना होगा बेटा, वन बाई टू होगा और इंटू में कॉस सिक्सटी की वैल्यू साइन थर्टी के बराबर हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे वन बाई टू। अब तुम इसे सॉल्व करो, रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री आएगा और टू को टू से मल्टीप्लाई करोगे फोर आएगा, प्लस के जगह प्लस वन वन ज़ार वन और टू टू ज़ार फोर, ठीक है। एग्जैक्टली तुम यहाँ तक चले आए। आप डिनोमिनेटर में एलसीएम लेंगे तो फोर ही होगा और आप यहाँ ऊपर में न्यूमरेटर में थ्री लिखेंगे और प्लस में यहाँ पे फोर वन ज़ा यानी वन वन ज़ा वन। एग्जैक्टली थ्री वन क्या होगा, फोर बाई फोर, और आपका जो आंसर कैंसिल होकर के आ रहा होगा वो होगा वन। एग्जैक्टली आपने इस पहले वाले क्वेश्चन का आंसर वन निकाल लिया है, ठीक है। चलो अब हम लोग दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे कह रहा है two tan square forty five plus cos square thirty minus sine square sixty. हमें वैल्यू याद है तो चलो हम इसको पुट करना शुरू करते हैं। टू के जगह हम टू रखेंगे, बीच में कोई साइन नहीं तो मल्टीप्लाई का साइन देंगे। टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू बेटा वन होता है और उसकी स्क्वायर है, यहाँ टेन की स्क्वायर है तो मुझे उसके वैल्यू की स्क्वायर करनी पड़ेगी। यहाँ प्लस के जगह प्लस, कॉस थर्टी की वैल्यू हम याद कर रखे हैं साइन सिक्सटी के बराबर होता है, यानी कि रूट थ्री बाई टू और इसकी स्क्वायर है बेटा तो यहाँ पे हम इसको स्क्वायर कर लेंगे और माइनस में साइन सिक्सटी की जो वैल्यू है वो होता है बेटा रूट थ्री बाई टू, ठीक है, और उसकी स्क्वायर है तो यहाँ पे स्क्वायर करेंगे।
आगे बढ़ेंगे, जब आगे बढ़ेंगे तो हमें ये पता चलेगा कि टू को वन से मल्टीप्लाई करने पे टू आएगा और प्लस में रूट थ्री का स्क्वायर बेटा थ्री होगा और टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा और माइनस में रूट थ्री का स्क्वायर थ्री होगा और बाई में कितना होगा, फोर हो जाएगा। एग्जैक्टली तुम यहाँ से देख रहे हो प्लस थ्री बाई फोर और minus three by four cancel हो रहा है तो आपका फाइनल आंसर टू आ रहा है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Cos 45 की वैल्यू मुझे पता है, cos 45 की वैल्यू वन बाई रूट टू होती है। ठीक है, उसके बाद में साइन सेक थर्टी, सेक थर्टी की वैल्यू बेटा cos 30 का रेसिप्रोकल यानी cos 30 का उल्टा होगा और cos 30 के लिए तुम साइन 60 का वैल्यू याद रखे हो तो साइन 60 रूट थ्री बाई टू होती है तो उसका उल्टा क्या हो जाएगा, टू बाई रूट थ्री। ठीक है, तो टू बाई रूट थ्री का स्क्वायर तो है नहीं यहाँ, तो यहाँ पे हम स्क्वायर देंगे नहीं। ठीक है, उसके बाद प्लस करेंगे, उसके बाद cos 30 की वैल्यू साइन 30 का रेसिप्रोकल होगा, साइन 30 वन बाई टू होता है तो यहाँ पे टू बाई वन हो जाएगा। ठीक है, अब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। न्यूमरेटर में वन बाई रूट टू लिखा हुआ है, वन बाई रूट टू लिखेंगे और जो डिनोमिनेटर है बेटा उसको जब सॉल्व करेंगे तो टू वन ज़ा टू हो जाएगा और जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो टू रूट थ्री हो जाएगा और डिनोमिनेटर में क्या आएगा बेटा, तो रूट थ्री वन ज़ा रूट थ्री होगा। ठीक है, अब आप क्या करेंगे कि वन बाई रूट टू में आप इससे डिवाइड दे रहे हो, यानी आपको ये पता होना चाहिए कि अगर मल्टीप्लाई करोगे इससे तो इसका रेसिप्रोकल होगा। समझो, यहाँ समझो, अगर वन बाई रूट टू लिखता हूँ, ठीक है, इसमें डिवाइड पूरे से दे रहा हूँ और अगरचे मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, यानी कि रूट थ्री ऊपर होगा बेटा और डिवाइड में क्या हो जाएगा, two plus two root three हो जाएगा। ठीक है, यहाँ तक की बातें समझ में आ गई बिल्कुल। अब हम चलते हैं रूट थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो रूट थ्री आएगा। ठीक है, और डिवाइड में हम लोग लिखेंगे रूट टू को हमें इस पूरे से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा, जब रूट टू को आप टू से मल्टीप्लाई करोगे तो टू रूट टू होगा। ठीक है, उसके बाद आप इस रूट टू को टू रूट थ्री से करेंगे तो देखो यहाँ पे टू है तो टू लिखेंगे और रूट वाले को रूट से मल्टीप्लाई करेंगे यानी कि रूट सिक्स हो जाएगा। अच्छा, अब यहाँ पर आकर के हम ठहर गए, अब इसके आगे हमें समझ नहीं आ रहा है कि क्या किया जाए और आंसर भी आपका इतना नहीं होगा। तो एक बात आप ध्यान रखिए कि क्लास नाइन्थ में आपने रेशनलाइजेशन पढ़ा है, तो यहाँ पे डिनोमिनेटर इरेशनल नंबर में है, तो बेटा तुम्हें यहाँ पे रेशनलाइजेशन करना पड़ेगा और जब रेशनलाइजेशन करना पड़ेगा तो मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ और नेक्स्ट पेज पे इसे मूव कर लेता हूँ, पेस्ट कर लेता हूँ। ठीक है, अब चलो तुम्हें इसकी रेशनलाइजेशन करनी है, तो रेशनलाइजेशन करने के लिए आपको तरीका पता है कि न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में इसके अपोजिट साइन से, ठीक है, डिनोमिनेटर वाले के अपोजिट साइन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लेंगे।
यानी कि आप इसको ऐसे कर करके लिख सकते हैं कि रूट थ्री तो न्यूमरेटर में लिखेंगे, डिनोमिनेटर में टू रूट टू लिखा जाएगा और प्लस में टू रूट सिक्स। अब रेशनलाइज करनी है तो आप न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में किससे मल्टीप्लाई करेंगे, तो इससे मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन ध्यान रहे कि इसका साइन अपोजिट यानी कि माइनस होना चाहिए, यानी कि two root two minus two root six से न्यूमरेटर में भी मल्टीप्लाई करेंगे और डिनोमिनेटर में भी, यानी कि टू रूट टू और माइनस में टू रूट सिक्स हो जाएगा। और आप इसको आगे लेकर के बढ़ेंगे तो रूट थ्री से आप इस पूरे में मल्टीप्लाई ऊपर करेंगे तो देखो टू से यहाँ पे टू रहेगा क्योंकि यहाँ पे वन रूट थ्री है, टू वन ज़ा टू हो गया। रूट थ्री से रूट टू में करोगे बेटा तो रूट सिक्स हो जाएगा, ठीक है। और माइनस का साइन है, माइनस का साइन दो। रूट थ्री से आप पूरे में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा टू, और रूट सिक्स को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करने पे रूट एटीन आता है, ठीक है। अब हम डिवाइड में क्या लिखेंगे, देखो a plus B और इंटू में a minus B. बेटा तुम्हें पता है a plus b into a minus b क्या होता है, a square minus b square होता है। तो चलो a की स्क्वायर करो, यानी कि टू रूट टू की स्क्वायर करोगे और माइनस में बी स्क्वायर यानी कि टू रूट सिक्स की स्क्वायर करोगे। एग्जैक्टली अब आप इसे सॉल्व करोगे आपका आंसर आ जाएगा। आप यहाँ से टू कॉमन निकाल सकते हो बेटा। जब आप टू कॉमन निकाल लिए तो क्या बच गया, रूट सिक्स और माइनस रूट एटीन बच गया, ठीक है। और डिवाइड में आप चलते हो तो यहाँ पे टू का स्क्वायर बेटा फोर होगा और रूट टू का स्क्वायर टू होगा, ठीक है। और माइनस में टू का स्क्वायर फोर होगा और रूट सिक्स का स्क्वायर सिक्स होगा। आप इसे सॉल्व करेंगे तो न्यूमरेटर में तो two root two into root six minus root eighteen ही आएगा, ध्यान दीजिएगा। और डिनोमिनेटर में क्या आएगा, फोर टू ज़ा एट और माइनस सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर आएगा। अब आप जब इसे सब्सट्रैक्ट कर रहे होंगे तो पहले आप न्यूमरेटर लिख लेंगे टू रूट सिक्स और माइनस में रूट एटीन होगा, और जब आप इसको सब्सट्रैक्ट करेंगे तो एट ट्वेंटी फोर में से आपको एट को सब्सट्रैक्ट करना है, ठीक है। तो सिक्सटीन सिक्सटीन आएगा बेटा। तो यहाँ पे आप माइनस सिक्सटीन लिखेंगे, क्यों? क्योंकि बड़े वाले जो नंबर हैं उसकी साइन निगेटिव है, तो यहाँ पे माइनस सिक्सटीन हो जाएगा। अब देखो यहाँ से टू से एट टाइम्स में ये कैंसिल हो रहा है, तो फाइनली जो आपका बच रहा है ऊपर क्या बच रहा है, root six minus root eighteen, ठीक है। हम नेक्स्ट पेज पे लिख लेते हैं root six minus root eighteen और डिवाइड में क्या बच रहा है बेटा, माइनस एट बच रहा है। देख लो ना, यहाँ पे देख लो डिवाइड में माइनस एट बच रहा है। अब आप क्या करेंगे कि इस रूट सिक्स के बदले आप रूट सिक्स लिखेंगे और ये जो रूट एटीन है ना, आप यहाँ पे एटीन को देखो, यहाँ पे एटीन का जब प्राइम फैक्टराइजेशन निकालोगे तो टू नाइन ज़ार एटीन, थ्री थ्री ज़ार नाइन, यानी कि थ्री का तो पेयर लग गया और टू का पेयर नहीं लगा, इसीलिए हम रूट एटीन को क्या लिखेंगे, थ्री रूट के बाहर निकल करके थ्री हो जाएगा और ये रूट के अंदर रह जाएगा, तो थ्री रूट टू होगा और डिवाइड में क्या होगा बेटा, माइनस में एट हो जाएगा।
अब आप देखिए कि माइनस आप नीचे रखें डिनोमिनेटर में या न्यूमरेटर में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो अब ये माइनस को उठा करके मैं ऊपर ले जाना चाहता हूँ, तो माइनस रूट सिक्स और थ्री रूट टू में मैं निगेटिव लगाना चाहता हूँ, ठीक है। यहाँ पे माइनस हो गया और डिवाइड में क्या हो गया बेटा, एट हो गया। अच्छा एक बात पता है, माइनस को इससे करोगे तो माइनस रूट सिक्स हो जाएगा और माइनस माइनस प्लस क्या होगा, थ्री रूट टू और डिवाइड में एट आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से आप देखो कि माइनस वाले को बाद में लिखेंगे, प्लस वाले को पहले लिख लेते हैं, यानी कि थ्री रूट टू और माइनस रूट सिक्स और डिवाइड में एट। I think कि आप देखेंगे तो आंसर इसका three root two minus root six और डिवाइड में एट आएगा, ठीक है। समझ में आ गई बात। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Sine thirty plus tan forty five exactly ये सारी चीज़ें आपको सामने दी हुई हैं, बस आपको इसकी वैल्यू रखनी है और वैल्यू रख करके आगे फॉरवर्ड करना है, मूव होना है, ठीक है। तो आप साइन थर्टी का वैल्यू रखेंगे तो साइन थर्टी का वैल्यू आपको पता है कि वन बाई टू होगा, प्लस में tan forty five, tan forty five की वैल्यू वन होती है और माइनस में कॉसेक सिक्सटी जो साइन सिक्सटी का उल्टा होगा, तो sine sixty root three by two होता है, तो यहाँ पे उसका उल्टा टू बाई रूट थ्री, उल्टा कहने का मतलब बेटा रेसिप्रोकल होगा, ठीक है। अब हम यहाँ पे सेक थर्टी देखते हैं, तो सेक थर्टी कॉस थर्टी का उल्टा होगा, कॉस थर्टी बोले तो साइन सिक्सटी यानी रूट थ्री बाई टू का उल्टा, तो यहाँ पे आप टू बाई रूट थ्री लिख रहे होंगे और प्लस में कॉस सिक्सटी, कॉस सिक्सटी का कहने का मतलब हो गया साइन थर्टी, तो साइन थर्टी के लिए आप वन बाई टू लिखेंगे और प्लस में कॉट फोर्टी फाइव तुम्हें पता है वन होता है। अब हम इसको सॉल्व करेंगे, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से और डिनोमिनेटर में यहाँ पे एलसीएम लेकर के सॉल्व करना पड़ेगा। तो नीचे टू रूट थ्री एलसीएम आएगा बेटा, टू रूट थ्री आपका एलसीएम आएगा, तो न्यूमरेटर में क्या आएगा, न्यूमरेटर में देखो टू से टू कैंसिल तो रूट थ्री बचा, तो रूट थ्री को वन से मल्टीप्लाई करोगे तो रूट थ्री आएगा, ठीक है। और प्लस के जगह प्लस, यहाँ पे वन है तो वन को इतने टाइम्स तुम पढ़ रहे होगे तो फिर वन को उसी से मल्टीप्लाई करोगे, यानी कि ऊपर में तो टू रूट थ्री होने वाला है, ठीक है। और माइनस की जगह यहाँ पे माइनस रखोगे, रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल, टू बचा, टू को टू से मल्टीप्लाई करोगे तो फोर आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे तुम्हें करना क्या पड़ेगा कि डिवाइड में तुमको डिनोमिनेटर भी सॉल्व करना पड़ेगा। डिनोमिनेटर में भी टू रूट थ्री ही आपका एलसीएम आ रहा है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे टू रूट थ्री और डिवाइड में आप क्या लिखेंगे, देखो रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो गया, सॉरी यहाँ पे देख लो रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो गया, टू बचा, टू को टू से मल्टीप्लाई करोगे बेटा फोर आएगा, प्लस के जगह आप प्लस लिखोगे, टू से टू कैंसिल, रूट थ्री बचा, रूट थ्री को वन से करोगे तो रूट थ्री होगा, और प्लस में यहाँ पे डिनोमिनेटर में वन है, वन को इतना टाइम्स पढ़ना पड़ेगा तभी टू रूट थ्री आएगा, तो आप टू रूट थ्री को वन से मल्टीप्लाई करोगे तो टू रूट थ्री ही होगा, ठीक है। आप सॉल्व करो टू रूट थ्री। अच्छा एक बात ध्यान है, ध्यान देने की ज़रूरत है कि डिनोमिनेटर में टू रूट टू थ्री है, डिनोमिनेटर में टू रूट थ्री है, तो यहाँ पे डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर कैंसिल हो जाता है।
ऊपर क्या बचा, टू रूट थ्री में एक रूट थ्री ऐड हो गया तो कितने हो गए, थ्री रूट थ्री हो गए, यानी कि आपका न्यूमरेटर थ्री रूट थ्री और माइनस में फोर आ रहा है। और डिवाइड में यहाँ पे ध्यान दो कि यहाँ पे फोर था तो उसके लिए मैंने फोर लिखा और प्लस में क्या लिख लिया, टू रूट थ्री और रूट थ्री कितना हो जाएगा, थ्री रूट थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब जा कर के आप रेशनलाइज करेंगे तो रेशनलाइज करने के लिए आपको फोर प्लस है तो यहाँ पे माइनस थ्री रूट थ्री और डिवाइड में फोर माइनस थ्री रूट थ्री करेंगे, ठीक है। तो चलिए अब इसको आगे हम लोग न्यूमरेटर को न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है। तो आप थ्री रूट थ्री को पहले फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व रूट थ्री हो जाएगा, ट्वेल्व रूट थ्री लिखेंगे और इसी को फिर आपको अगले वाले टर्म से भी मल्टीप्लाई करना है, यानी कि प्लस माइनस माइनस हो जाएगा और थ्री को थ्री से करोगे तो बेटा नाइन हो जाएगा और इंटू में रूट थ्री को रूट थ्री से करोगे तो थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब आपने पहले को तो दोनों टर्म से मल्टीप्लाई कर लिया, अब माइनस फोर को भी दोनों टर्म से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो माइनस प्लस माइनस हो जाएगा और फोर फोर ज़ार सिक्सटीन होगा, ठीक है, और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और फोर को जब आप थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व हो जाएगा और रूट थ्री है तो यहाँ पे रूट थ्री लगाना पड़ेगा। अब डिवाइड में क्या होगा, तो ए प्लस बी और इंटू ए माइनस बी है तो A square minus B square कर सकते हैं, यानी कि फोर का स्क्वायर करोगे आप यहाँ पे और माइनस में थ्री रूट थ्री का स्क्वायर करोगे, ठीक है। जब आप इस दोनों की स्क्वायरिंग करेंगे, ठीक है, आगे बढ़ेंगे तो आपका अब आंसर आ जाएगा। तो चलिए अब हम इसको नेक्स्ट पेज में लेकर के चलते हैं, इसको हम कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद अगले पेज पे मूव करते हैं तो ओके, यहाँ पे हमने उसे पेस्ट भी कर लिया। अब हम आगे बढ़ेंगे, देखेंगे सॉल्व करने पे क्या आता है। तो सॉल्व करने पे हमें ये पता चलता है कि ये तो ट्वेल्व रूट थ्री है एग्जैक्टली, और ये यहाँ पे हो गया माइनस नाइन थ्री ज़ार ट्वेंटी सेवन, ठीक है। तो ट्वेंटी सेवन और माइनस में सिक्सटीन होगा और प्लस में ट्वेल्व रूट थ्री होगा और डिवाइड में आप क्या लिखेंगे, तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होगा और माइनस में थ्री का स्क्वायर नाइन और रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, यानी नाइन थ्री ज़ार ट्वेंटी सेवन हो रहा होगा। अब आप देखो twelve root three twelve root three कितने हो जाएंगे, ट्वेंटी फोर रूट थ्री हो जाएंगे और माइनस और माइनस दोनों को ऐड करना पड़ेगा तो माइनस में ही आंसर आएगा। सेवन को सिक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो थर्टीन होगा, कैरी वन होगा, टू को वन से सॉरी ऐड करोगे, सेवन को सिक्स से ऐड करोगे थर्टीन होगा, कैरी वन, और टू को वन से ऐड करोगे तो थ्री और वन फोर हो जाएगा, यानी कि फोर्टी थ्री आप इसमें से घटाओगे। और डिवाइड में आप क्या लिखोगे, जब आप ट्वेंटी सेवन में से सिक्सटीन को घटाओगे तो यहाँ पे एलेवन आएगा बेटा, और एलेवन यहाँ पे निगेटिव होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे बड़ा वाला जो नंबर है वो आपका निगेटिव है, ठीक है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे आगे बढ़ेंगे।
तो अब नीचे निगेटिव है तो नीचे निगेटिव है तो ऊपर निगेटिव जाएगा, तो ऊपर निगेटिव जाके मल्टीप्लाई होगा तो साइन आपका बिल्कुल चेंज हो जाएगा, यानी कि अब ये पॉजिटिव वाले निगेटिव हो जाएंगे, माइनस ट्वेंटी फोर रूट थ्री होगा और ये निगेटिव वाला पॉजिटिव हो जाएगा, ये फोर्टी थ्री और डिवाइड में आपका एलेवन होगा। आप इसे अरेंज कर लो, पहले आप पॉजिटिव वाला लिखो 43, उसके बाद निगेटिव वाला लिखो माइनस ट्वेंटी फोर रूट थ्री, ठीक है, उसके बाद डिवाइड में 11 हो जाएगा। अगर ये नीचे से ऊपर जाता है कैसे होता है, तो इससे पहले वाले क्वेश्चन में मैंने आपको बहुत अच्छे से डिटेल में बताया हुआ है। तो बेटा आपका इस क्वेश्चन का आंसर इतना होगा, ठीक है। चलो अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। अब ये जो फाइव नंबर क्वेश्चन है जिसमें आप देख रहे हो, फिर यहाँ भी आप उसी तरीके से वैल्यू पुट करो और वैल्यू पुट करने के बाद आंसर निकालो। देखो फाइव इससे मल्टीप्लाई है तो बेटा यहाँ पे आप फाइव को मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, और कॉस स्क्वायर सिक्सटी यानी कॉस सिक्सटी की वैल्यू कितनी होगी, तो साइन थर्टी के बराबर, यानी कि वन बाई टू का स्क्वायर करना पड़ेगा, ठीक है। अब प्लस में four into sec thirty, sec thirty की वैल्यू कितनी होगी, तो सेक थर्टी की वैल्यू कॉस थर्टी का उल्टा होगा और कॉस थर्टी बोले तो साइन सिक्सटी, यानी कि रूट थ्री बाई टू का उल्टा टू बाई रूट थ्री होगा और ये टू बाई रूट थ्री का स्क्वायर करना पड़ेगा यहाँ पे क्योंकि स्क्वायर है। माइनस में टेन फोर्टी फाइव बेटा वन होता है, स्क्वायर करोगे तो वन स्क्वायर हो जाएगा और डिवाइड में चलो sine thirty, sine thirty one by two होता है तो वन बाई टू का स्क्वायर करेंगे और प्लस में कॉस थर्टी, कॉस थर्टी तो आपका साइन सिक्सटी के बराबर होता तो sine sixty root three by two, तो यहाँ पे आपको रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर आपने कर लिया। अब इसके बाद आप क्या करेंगे, फटाफट से सॉल्व करेंगे, आंसर आ जाएगा। देखो यहाँ पे फाइव इंटू वन बाई टू का वन के स्क्वायर करोगे वन और टू का स्क्वायर करोगे तो बेटा फोर हो जाएगा, यानी वन बाई फोर। आप प्लस में फोर इंटू टू का स्क्वायर करोगे तो फोर होगा और डिवाइड में रूट थ्री का स्क्वायर करोगे तो थ्री होगा और माइनस में क्या होगा वन हो जाएगा। उसके बाद में वन बाई टू यानी वन स्क्वायर वन होगा और टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर हो जाएगा, प्लस में रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे थ्री होगा और डिवाइड में टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर हो जाएगा। अब यहाँ पे ऊपर देखोगे तो फाइव बाई फोर आ गया, ठीक है, और प्लस में यहाँ पे सिक्सटीन बाई थ्री आया और माइनस वन आया, ठीक है। अब डिवाइड में हम क्या करेंगे, वन बाई फोर और थ्री बाई फोर है तो बेटा एलसीएम ले लोगे तो फोर ही होगा और यहाँ पे वन प्लस थ्री करना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देख बेटा, आप यहाँ पे एलसीएम लोगे, एलसीएम लोगे तो फोर थ्री का एलसीएम बेटा ट्वेल्व होगा, फोर को थ्री टाइम्स तो फाइव को थ्री टाइम्स पढ़ोगे तो फिफ्टीन होगा और प्लस में थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, इसका मतलब कि सिक्सटीन सिक्सटीन को फोर टाइम्स पढ़ना पड़ेगा जो सिक्सटी फोर होगा, ठीक है। और माइनस में क्या होगा, यहाँ पे वन को ट्वेल्व टाइम्स पढ़ना पड़ेगा, इसका मतलब कि यहाँ पे ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। और डिवाइड में क्या आएगा तो फोर बाई फोर आ जाएगा। अब ये फोर बाई फोर जो है ना बेटा कट कर करके तो यहाँ पे वन होगा। अब हम ऊपर न्यूमरेटर को सॉल्व करेंगे यानी कि आप इसको दोनों को ऐड करेंगे और उसमें से 12 को घटाएंगे। तो जब इस दोनों को ऐड करोगे 15 को 64 से तो 79 आएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप लिखेंगे 79 और यहाँ माइनस ट्वेल्व है तो आप यहाँ पे माइनस ट्वेल्व करेंगे और डिवाइडेड बाई आपको 12 करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे देखो डिनोमिनेटर में 12 है। अब तो यहाँ पे कुछ बचा ही नहीं, वन डिनोमिनेटर में लिखें या नहीं लिखें बात तो बराबर होती है, ठीक है। अब आगे हम सॉल्व करते हैं तो नाइन में से टू जाएगा तो सेवन और सेवन में से वन जाएगा तो सिक्स होगा, यानी सिक्सटी सेवन बाई ट्वेल्व ये आपका आंसर आ रहा होगा, ठीक है। तो चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर टू के पहले क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ choose the correct option and justify your choice. यहाँ पे हमें करेक्ट आंसर देखना है और हमारे चॉइस को जस्टिफाई भी करना है। तो बेटा सबसे पहला वाला जो नंबर है वो आपका है two tan thirty degree, two tan thirty degree और डिवाइड में क्या दिया हुआ है तो one plus tan square thirty degree, ठीक है। अब आप क्या करें, इसको सॉल्व करें। जब आप टू को मल्टीप्लाई करोगे टेन थर्टी का वैल्यू तुम्हें पता है वन बाई रूट थ्री होगा, ठीक है। और वन बाई रूट थ्री के बाद तुम्हें यहाँ पे वन के जगह वन लिखना पड़ेगा और टेन थर्टी की वैल्यू कितनी होती है वन बाई रूट थ्री होती है और उसकी स्क्वायर करनी पड़ेगी। यहाँ पे आप ऊपर में करोगे टू बाई रूट थ्री और डिवाइड में क्या आ जाएगा यहाँ पे one plus one by three. क्यों वन बाई थ्री? क्योंकि रूट थ्री का स्क्वायर थ्री ही होता है। अब आप यहाँ पे आगे बढ़ेंगे तो ऊपर होगा टू बाई रूट थ्री और डिनोमिनेटर में क्या होगा, थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री होगा और प्लस में यहाँ पे देखो वन है, वन को वन से मल्टीप्लाई करोगे तो वन होगा और डिवाइड में थ्री वन ज़ा थ्री होगा, यानी कि आपको टू बाई रूट थ्री और डिवाइड में कितना आ रहा है तो फोर बाई थ्री, यहाँ पे फोर बाई थ्री करेंगे आप। अच्छा एक चीज़ देखो, न्यूमरेटर से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर कैंसिल होता है, यानी कि टू से आप इसको टू टाइम्स में कट करोगे और ये रूट थ्री को आप ये रूट थ्री टाइम्स में कट करोगे। क्यों? क्योंकि रूट थ्री को दो बार मल्टीप्लाई करने पे थ्री आता है, तो इसमें डबल डबल रूट थ्री था, एक रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हुआ तो केवल रूट थ्री बच गया, यानी ऊपर में आपको कुछ भी नहीं बचा, ठीक है। और डिनोमिनेटर में क्या बच गया तो टू बाई रूट थ्री बचा, ठीक है। अब ये जो टू बाई रूट थ्री है आप इसको आगे सॉल्व करेंगे तो आगे सॉल्व करने पे ये रेसिप्रोकल यानी रूट थ्री बाई टू हो जाएगा। तो अब हम आगे बढ़ेंगे, रूट थ्री बाई टू होगा। अच्छा अब ये root three by two option के हिसाब से किसका हो सकता है, तो साइन सिक्सटी के वैल्यू, साइन सिक्सटी की वैल्यू रूट थ्री बाई टू होता है, तो हम इसको लिख सकते हैं साइन सिक्सटी डिग्री और ये ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो गया। चलो अब हम दूसरे क्वेश्चन पे मूव करते हैं। अब यहाँ पे वैल्यू पुट करो one minus tan square forty five, यानी कि वन का स्क्वायर करना पड़ेगा और डिवाइड में वन प्लस वन का स्क्वायर, यानी क्योंकि टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू वन होती है तो यहाँ पे वन का स्क्वायर करोगे। चलो भाई ऊपर वन में से वन आपका करोगे कैंसिल होकर के ज़ीरो होगा और डिवाइड में क्या हो जाएगा वन वन टू हो जाएगा, यानी ज़ीरो बाई टू, तो फाइनली आपका ज़ीरो ही आंसर आएगा, क्योंकि ज़ीरो में आप किसी भी चीज़ से डिवाइड दे दो तो ज़ीरो ही आना है, यानी ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट होता हुआ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं।
यहाँ पे sine two A is equals to two sine A है, इस ट्रू इसको बनाने का दो मेथड बेटा, या तो तुम ऑप्शन रख रख करके चेक कर लो, ए के जगह पे ऑप्शन रखो और चेक कर लो, तो ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है और शायद तुम्हें यहाँ पे यही करना चाहिए कि आप ऑप्शन रखो और चेक कर लो। तो चलो यहाँ पे हम जीरो डिग्री रख करके देखते हैं, यानी कि put zero degree, put A is equals to zero degree. तो अब आप यहाँ पे sine two A, sine two A में अगर आप रखते हैं साइन के जगह साइन, टू के जगह टू और ए के जगह आप ज़ीरो डिग्री मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे कितना आएगा बेटा, साइन ज़ीरो आएगा और साइन ज़ीरो डिग्री के बराबर वैल्यू कितनी होती है बेटा, ज़ीरो होती है। ये तो हो गया L H S. R H S देख लो, आर एच एस आपको दिया हुआ है टू साइन ए, तो अब यहाँ पे टू के जगह टू रखेंगे और इंटू में साइन के जगह साइन रखेंगे और ए के जगह आप क्या रखेंगे, ज़ीरो रखेंगे क्योंकि आपने ज़ीरो को यहाँ अज्यूम कर रखा है। तो यहाँ पे हो जाएगा टू इंटू साइन ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो होती है, यानी फाइनली आंसर ज़ीरो आएगा। यानी एल एच एस और आर एच एस दोनों यहाँ आपका बराबर हो जा रहा है, यानी कि पहला ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है, ठीक है। लेकिन ये तो आपने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था, आपने कर लिया। अगर ये सब्जेक्टिव में होता तो आप कैसे करते हैं, तो उसके लिए देखो आपको एक चीज़ जानना पड़ेगा, वो ये जानना पड़ेगा कि sine two A is equals to एक फॉर्मूला होता है two sine A into cos A, ठीक है। अगर आप ये चीज़ जान रहे होंगे ना बेटा, तो उसको आप सब्जेक्टिव के रूप में सॉल्व कर सकते हैं। तो चलो यहाँ हम सॉल्व करते हैं। Sine two A two sine A के बराबर दिया हुआ है, साइन टू ए बेटा टू साइन ए के बराबर दिया हुआ है और हमें इसको आगे ए की वैल्यू निकालनी है कि ए की वैल्यू क्या होगी। चलिए अब हम इसको सॉल्व करते हैं। देखो आप इसको इधर लेकर के चले आओ तो आप क्या लिखोगे, साइन टू ए और इधर प्लस में है तो माइनस टू साइन ए हो जाएगा, ठीक है। अब आगे यहाँ पे ज़ीरो आएगा क्योंकि ये तो इधर आ गया। अब आगे और दे करके बढ़ो, साइन टू ए का वैल्यू ये रख सकते हो बेटा, टू साइन ए इंटू में कॉस ए, ठीक है, और माइनस यहाँ पे है तो माइनस दोगे इंटू टू, माइनस में टू साइन ए है तो यहाँ पे टू साइन ए कर लो, ठीक है। कितने के बराबर होगा, ज़ीरो के बराबर होगा। अब यहाँ पे देखो दोनों में टू साइन ए और टू साइन ए कॉमन है तो आप यहाँ पे टू साइन ए कॉमन निकाल सकते हैं। तो इसमें क्या बच गया, तो कॉस ए बच गया, माइनस के जगह माइनस देंगे, इसमें कुछ नहीं बचा तो बेटा वन बच गया। अब ये किसके बराबर है, ज़ीरो। अब यहाँ पे टू साइन ए एक बार ज़ीरो होगा और दूसरी बार cos A minus one zero होगा। तो जब आप टू साइन ए को ज़ीरो के बराबर करेंगे तो यहाँ पे साइन ए की वैल्यू क्या होगी बेटा, ज़ीरो बाई टू होगी, यानी साइन ए की वैल्यू आपको यहाँ पे ज़ीरो आ रहा होगा। यानी कि साइन ए की वैल्यू आप ज़ीरो को साइन के फॉर्म में क्या लिख सकते हो बेटा, साइन ज़ीरो लिख सकते हो। ज़ीरो हटाओ उसके जगह साइन ज़ीरो रखो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यानी ए की वैल्यू यहाँ पे आपको कितनी डिग्री आ गई, तो ए की वैल्यू ज़ीरो डिग्री आ चुकी है।
उसी तरीके से एक बार आपको यहाँ पे और आगे लेकर के बढ़ना पड़ेगा कि कॉस ए माइनस वन अगर ज़ीरो रखते हो तो यहाँ पे कॉस ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यहाँ पे ज़ीरो प्लस वन जाएगी, ठीक है। अब वन को कॉस के फॉर्म में आप कैसे लिख सकते हो, तो देखो वन को हटाओ और यहाँ पे आप कॉस ज़ीरो डिग्री लिख सकते हो, क्योंकि कॉस ज़ीरो डिग्री की वैल्यू वन होती है। तो अब आप आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि ए की वैल्यू कंपैरिजन करने पे तो मुझे ज़ीरो डिग्री ही मिल रहा है। इसका मतलब ये हो गया कि sine two A is equals to two sine A तभी पॉसिबल है जब ए की वैल्यू ज़ीरो डिग्री हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, टू टेन थर्टी डिग्री, यानी कि टू इंटू टेन थर्टी की वैल्यू कितनी होती है, वन बाई रूट थ्री होती है। और डिवाइड में क्या करेंगे, one minus tan thirty, tan thirty की value one by root three होती है, तो वन बाई रूट थ्री का अब मुझे यहाँ पे स्क्वायर करना पड़ेगा। अब आगे देखो, ऊपर तो आपका हो जाएगा टू बाई रूट थ्री, ठीक है, और नीचे क्या हो जाएगा, आप इसको सॉल्व करेंगे तो वन माइनस वन बाई और रूट थ्री का स्क्वायर तो थ्री होते हैं। आप आगे बढ़िए, आगे बढ़िए तो पता चलेगा कि टू बाई रूट थ्री और डिवाइड में थ्री वन ज़ा थ्री, यहाँ पे थ्री और माइनस वन वन ज़ा वन और डिवाइड में क्या हो जाएगा थ्री, यानी कि आपको ये पता चला कि टू बाई रूट थ्री, यहाँ पे टू बाई रूट थ्री करेंगे, ठीक है, two by root three divide में टू बाई थ्री, देखो थ्री में से वन जाएगा तो टू होगा और बाई में क्या हो जाएगा थ्री, न्यूमरेटर से न्यूमरेटर कैंसिल हो गया, थ्री में तो डबल डबल रूट थ्री है ना, तो यहाँ रूट थ्री से रूट थ्री टाइम्स में ये कैंसिल हो गया, यानी कि आपको क्या बचा बेटा, ऊपर कुछ नहीं वन बचा और नीचे क्या बचा वन बाई रूट थ्री बचा, ठीक है, यानी वन में इससे डिवाइड दे रहे हैं, यानी इसका रेसिप्रोकल आंसर होगा रूट थ्री। अब रूट थ्री तुमको इसमें सर्च करना है कि रूट थ्री किसकी वैल्यू हो सकती है, तो एग्जैक्टली टेन सिक्सटी की वैल्यू रूट थ्री होती है, तो यहाँ पे आप लिखेंगे टेन सिक्सटी डिग्री, और टेन सिक्सटी डिग्री कहने का मतलब ऑप्शन नंबर कौन सा आपका सही होगा, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी सही हो गया, ठीक है। तो बात समझ में आ गई आपको, फोर्थ नंबर बिल्कुल क्लियर है एकदम। अब हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे थ्री नंबर क्वेश्चन में बोल रहा है कि tan A plus B root three है, तो बेटा इसको आप लिख लो, टेन ए प्लस बी की वैल्यू कितना लिख लोगे, तो रूट थ्री लिखोगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे टेन ए माइनस बी की भी वैल्यू दी हुई है, उसके बाद कह रहा है कि फाइंड ए एंड बी, और अब आप ए और बी निकालो, और यहाँ ए बी जो है वो आपको ज़ीरो नाइन्टी के बीच में है, यानी अक्यूट एंगल है, और अक्यूट एंगल के लिए तो आप ट्रिग्नोमेट्री लगा सकते हो। तो चलो भाई यहाँ पे हम इसको आगे बढ़ेंगे तो टेन ए प्लस बी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, रूट थ्री के जगह पे हम टेन के फॉर्म में क्या लिख सकते हैं, तो रूट थ्री के जगह पे हम टेन सिक्सटी डिग्री लिख सकते हैं। रूट थ्री को हटाया, टेन सिक्सटी रखा, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, इसको आप इक्वेशन वन मान लो, ठीक है। अगेन आप आगे बढ़ो, जब आगे बढ़ोगे तो टेन ए माइनस बी की वैल्यू दी हुई है, तो आप टेन ए माइनस बी की वैल्यू जो दी हुई है आप उसे रखो। आप क्या रखोगे, वन बाई रूट थ्री रखोगे। तो यहाँ पे फिर वही काम करना है आपको, टेन ए माइनस बी तो रखेंगे और साथ में वन बाई रूट थ्री को हटाएंगे तो टेन के फॉर्म में कितना वैल्यू आएगा, तो टेन थर्टी का value one by root three होता है। आप इसको सेकेंड इक्वेशन मान लेंगे। अब ये first equation and second equation हो गया। अब इस दोनों में आपको कंपैरिजन करना है। अच्छा एक चीज़ यहाँ पे देखो, जब आप tan A plus B tan sixty रख लिए तो आपको यहाँ पे आप इसको फर्स्ट इक्वेशन नहीं मानो, आप क्या करो कि a plus B, यहाँ से a plus B comparison करोगे, टेन से टेन में कंपैरिजन हो गया, a plus B की वैल्यू कितनी आई बेटा, सिक्सटी डिग्री आई, तो इसे आप फर्स्ट इक्वेशन मानेंगे। ठीक उसी तरीके से टेन से टेन आपने कंपैरिजन किया तो यहाँ पे a minus B की वैल्यू कितनी आ गई, तो थर्टी डिग्री आ गई, इसे आप सेकेंड इक्वेशन मानेंगे। ठीक है, कहने का मतलब ये रहा कि आपने जो है वो पहले कंपैरिजन किया, ठीक है, कंपैरिजन करने पे a plus B के जगह सिक्सटी लिखा था तो आपने सिक्सटी लिख लिया, a minus B के जगह थर्टी लिखा था तो a यहाँ पे आपने थर्टी लिख लिया। अब इस दोनों इक्वेशन को आप कैसे करें जो a और b का वैल्यू आ जाए, तो देखो ऐड कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे प्लस बी है यहाँ पे माइनस बी है, ये कैंसिल हो जाएगा ऐड करने पे, यानी पहला और दूसरा इक्वेशन को हम ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, a में a add करोगे तो टू ए होगा और b और b तो कैंसिल हो जाएगा। जब आप सिक्सटी में थर्टी ऐड करेंगे तो बेटा नाइन्टी होगा, यानी a का वैल्यू तुम्हें यहाँ पे क्या आ रहा होगा, फोर्टी फाइव डिग्री आ रहा होगा। जब a की वैल्यू तुमने फोर्टी फाइव डिग्री निकाल ली तो अब आप क्या करो कि फर्स्ट इक्वेशन में a की वैल्यू रखो, आपको b का वैल्यू निकल जाएगा। तो फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, या आप सेकेंड में भी रख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट आपको दिया हुआ है a plus B sixty degree, ठीक है। अब आप क्या करेंगे कि a के जगह 45 डिग्री रखेंगे, तो यहाँ पे 45 डिग्री आप plus b is equals to sixty degree लिखेंगे। आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे तो आपको b is equals to क्या होगा, 60 माइनस फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है, यानी कि b is equals to आपको 15 डिग्री आ रहा होगा। तो चलो आपने a की भी वैल्यू निकाल ली और यहाँ पे b की भी वैल्यू आपने निकाल ली, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे ये लास्ट क्वेश्चन है जो फोर्थ नंबर है और इसमें आपको करना है क्या है कि ट्रू और फॉल्स बताना है और आपके आंसर को जस्टिफाई भी करना है। तो चलो ये जो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन है इसमें क्या कह रहे हैं कि साइन ए प्लस बी क्या sine A plus sine B के बराबर होगा। तो चलो चेक कर लेते हैं। हम यहाँ पे अज्यूम कर लेते हैं कि let A is equals to sixty degree हमने मान लिया और बी इज इक्वल्स टू हम यहाँ पे थर्टी डिग्री मान लेते हैं। अब इस दोनों को हम एल एच एस में भी रख कर देखेंगे और आर एच एस में भी रख करके देखेंगे। यहाँ पे एल एच एस क्या है बेटा, तो साइन ए प्लस बी है, ठीक है। तो अब यहाँ पे सॉल्व करते हैं, साइन के जगह साइन, ए के जगह आप सिक्सटी रखोगे और बी के जगह क्या रखोगे, थर्टी रखोगे। अब आप इसे सॉल्व करोगे तो साइन नाइन्टी डिग्री आ जाएगा और साइन नाइन्टी की वैल्यू पता है तुम्हें कितना होता है, तो साइन नाइन्टी होता है वन, ठीक है।
अब हम लोग बढ़ते हैं आर एच एस की तरफ, ठीक है। अब आर एच एस में क्या लिखा हुआ है, आर एच एस में लिखा हुआ है sine A plus sine B, ठीक है। अब ये जो साइन ए साइन बी है तो यहाँ साइन के जगह तो साइन लिखोगे, ए के जगह सिक्सटी माने हो तो वही लिखोगे, और साइन के जगह साइन, बी के जगह आपने थर्टी अज्यूम किया है। अब इसको सॉल्व करेंगे। साइन सिक्सटी की जो वैल्यू है वो कितनी होती है, तो रूट थ्री बाई टू होती है, ठीक है। और प्लस में साइन थर्टी की वैल्यू कितनी होती है बेटा, तो साइन थर्टी की वैल्यू वन बाई टू होती है, तो यहाँ पे वन बाई टू लिख लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आपका टू टू ये एल सी एम टू ही होगा और ऊपर क्या हो जाएगा बेटा, रूट थ्री प्लस वन हो जाएगा। तो अच्छा एक चीज़ देखो, आपको एल एच एस वन आया और R H S root three plus one by में टू आया, तो क्या यहाँ R H S L H S equal हुआ? बिल्कुल नहीं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे एल एच एस बराबर नहीं है आर एच एस के। तो आपको फाइनली क्या हो गया कि जब ये दोनों आपस में इक्वल नहीं है तो आपका ये जो पहला वाला है ये फॉल्स के कैटेगरी में आ गया, यानी फॉल्स हो गया। तो हम यहाँ पे लिखेंगे आंसर में फॉल्स, ठीक है। तो ये हो गया फॉल्स। अब हम सेकेंड नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। बोला है the value of sine theta increases as theta increases. इसका मतलब आप समझो साइन थीटा की वैल्यू बढ़ेगी जब थीटा बढ़ेगी। तो आप यहाँ पे एक चीज़ जानते हो कि साइन ज़ीरो डिग्री, साइन थर्टी सबकी वैल्यू तुम्हें पता है, sine forty degree, sine sixty degree, sine ninety degree. बताओ बेटा साइन ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो होती है, साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू कितनी होती है वन बाई टू, इसकी वैल्यू वन बाई रूट टू होती है, इसकी वैल्यू रूट थ्री बाई टू होती है, और साइन नाइन्टी की वैल्यू वन होती है। देखो थीटा बढ़ रहा है ना, ज़ीरो से थर्टी, थर्टी से फोर्टी फाइव, थीटा बढ़ रहा है तो वैल्यू भी बढ़ रहा है। देखो ज़ीरो से आधा हो गया, पहले कुछ नहीं था, अब हाफ हो गया, उसके बाद फिर उससे ज़्यादा, उससे ज़्यादा, और ज़ीरो से वन की तरफ चला आया। यानी कि आपको थीटा इंक्रीज़ करने पे साइन थीटा की भी वैल्यू बढ़ रही है। तो आप यहाँ पे लिखेंगे कि value of value of sine theta increases, increase करेगी कब, if theta increases, if theta increases, ठीक है। बात समझ में आ गई। चलो अब हम क्या करते हैं कि यहाँ पे ये जो आपका फाइनली आंसर क्या हो गया, तो सेकंड नंबर का आंसर हो गया बेटा ट्रू। तो यहाँ पे हम करेंगे सेकंड नंबर, ये बेटा सेकंड नंबर का आपका सॉल्यूशन था, वो पहला था, तो सेकंड नंबर का आंसर हो गया ट्रू, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं, ये हो गया आपका ट्रू, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन पे। तो अब थर्ड नंबर क्वेश्चन को हम लोग आगे नेक्स्ट पेज पर ही लेकर के चल चलते हैं। तो चलिए यहाँ पे जो थर्ड नंबर क्वेश्चन है इसमें कह क्या रहा है कि the value of cos theta increases as theta increases. क्या कॉस थीटा की वैल्यू तुम्हें पता है? कॉस जीरो डिग्री आप क्या लिखते हो, कॉस जीरो डिग्री आप लिखते हो वन, ठीक है। उसी तरीके से thirty degree, forty five degree, 60 डिग्री, 90 डिग्री, यानी कॉस 30 की जो वैल्यू है वो हो जाता है आपको root three by two, cos forty five one by root two, cos sixty one by two और कॉस नाइन्टी ज़ीरो। देखो थीटा बढ़ रहा है तो वैल्यू वन से घट करके ज़ीरो हो जा रहा है, यानी कि थीटा इंक्रीजेज तो उसकी जो वैल्यू है कॉस थीटा की जो वैल्यू है वो आपको यहाँ पे डिक्रीज हो रही है, यानी डिक्रीजेज। तो आप लिखेंगे कि value of value of theta increases increases then then value of theta increases then value of value of cos theta decreases decreases, ठीक है, यानी थीटा बढ़ेगा then value of cos theta decreases. इससे पहले वाले क्वेश्चन में क्या था बेटा कि अगरचे value of sine theta increases if theta increases, यानी अगर थीटा बढ़ेगा तो साइन थीटा की वैल्यू यहाँ बढ़ रही थी, और यहाँ क्या है कि अगर से value of theta increases, theta की वैल्यू इंक्रीज कर रही है तो कॉस थीटा की वैल्यू डिक्रीज कर रही है। अब यहाँ पे फोर्थ नंबर, ये आपका थर्ड नंबर क्वेश्चन था, तो थर्ड नंबर का फाइनली आपका आंसर क्या हो गया बेटा, फॉल्स हो गया। क्यों? क्योंकि ये बोल रहा है कि थीटा बढ़ेगा तो कॉस थीटा भी बढ़ेगा, तो इसके वजह से ये आपका हो गया थर्ड नंबर क्वेश्चन फॉल्स, ठीक है। अब थर्ड नंबर फॉल्स होने के बाद हम फोर्थ नंबर में देख लेते हैं, sine theta is equals to cos theta for all value of theta. यहाँ पे फोर्थ नंबर क्वेश्चन को देखो, बोला है साइन थीटा और कॉस थीटा हर एक थीटा के लिए इक्वल होगा, तो क्या साइन थर्टी की वैल्यू जितनी होगी उतनी ही कॉस थर्टी की होगी? साइन थर्टी तो वन बाई टू होता है, और अगर आप कॉस थर्टी निकालते हो तो ये बेटा आपका रूट थ्री बाई टू होता है, यानी कि साइन थर्टी आपका बराबर नहीं हुआ किससे, तो कॉस थर्टी से। तो आप कह सकते हो कि यहाँ पर भी जो है वो फॉल्स बातें कही गई हैं। हर एक थीटा के वैल्यू पे तो दोनों इक्वल नहीं हो सकता, लेकिन हाँ 45 डिग्री पे साइन 45 और कॉस 45 पे दोनों की वैल्यू सेम आ जाती है, ठीक है। अब चलो हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो आपका आखिरी क्वेश्चन है उस पे मूव करते हैं। यहाँ पे जो फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है इसमें कह क्या रहा है कि cot A is not defined for A is equals to zero degree. बेटा आप यहाँ पे कॉट ए लिख रहे हो, अब यहाँ पे ए की वैल्यू क्या ले रहे हो, तो ज़ीरो डिग्री ले रहे हो। तो कॉट ए को हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे हम ऐसे कर करके लिख सकते हैं कि sine A, sorry sine A नहीं बेटा, आपको आपको रखना पड़ेगा न्यूमरेटर में कॉस ए और डिवाइडेड बाई साइन ए, बिल्कुल लिखा जा सकता है। कॉट ए को cos A by sine A लिखा जाता है। यहाँ पे ए के जगह पे ज़ीरो रखना है, यानी कि कॉस ज़ीरो डिग्री और divided by sine zero degree रखेंगे, क्योंकि ए की जगह पे ज़ीरो रखने को कहा गया है।
अब यहाँ पे कॉस ज़ीरो की वैल्यू क्या आती है, तो भाई कॉस ज़ीरो की वैल्यू वन आती है, डिवाइड में साइन ज़ीरो की वैल्यू क्या आती है, तो ज़ीरो आती है। तो वन बाई ज़ीरो, ज़ीरो से तो किसी में डिवाइड दे ही नहीं सकते, इसीलिए फाइनली ये बेटा आप कह सकते हो कि ये तो अनडिफाइंड है। तो जैसे ही अनडिफाइंड है तो नॉट डिफाइंड हो गया, अनडिफाइंड कहने का मतलब। तो ये जो फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है वो आपका बिल्कुल ट्रू है, यानी आप यहाँ से कहेंगे कि फिफ्थ का आंसर ट्रू होगा। उसके लिए लॉजिक जो है वो आपको यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। तो ओवरऑल आप यहाँ पे एक चीज़ समझ गए कि जितने भी ये एक्सरसाइज में क्वेश्चन मुझे करना था उन सभी के सभी क्वेश्चन में मुझे वैल्यू को याद रखना ज़रूरी है। अगर आपको वैल्यू नहीं याद होगी t_ratios की तो आप इस एक्सरसाइज के क्वेश्चन नहीं कर पा रहे होंगे। तो एग्जामिनेशन में कुछ अच्छा करने के लिए कुछ मेहनत तो करना ज़रूरी है। तो चलिए आप मेहनत कीजिए और इस क्वेश्चन, इस एक्सरसाइज के सभी क्वेश्चंस को थ्रू आउट देख लीजिए। अब आगे जो है वो हम आपको लेकर के आ रहे होंगे नेक्स्ट लेक्चर में T ratios of complementary angle, complementary angle, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का t_ratios अब हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में, उसका इंट्रोडक्शन होगा। तो चलो आज की क्लास यहीं तक, फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है, ओके बाय।